हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो finally Csjmu Kanpur university ने 2nd Year result जारी कर दिए हैं। जो भी आपके B A, B S C, B com के स्टूडेंट हैं, बी ए का 2nd Year का आ गया है, बी एस सी का आ गया है, बी कॉम का आ गया है। कैसे आपको चेकआउट करना है, डायरेक्ट लिंक कैसे मिलेगा, पूरी जानकारी आपको बताऊंगा। और साथ ही ई एक्स स्टूडेंट वालों को कैसे समझना है, उनका रिजल्ट कैसे देखना है, कहाँ से देखना है, ई एक्स वालों का भी आ गया है, सारी जानकारी आपको बताऊंगा जो आप लोग समझ नहीं पा रहे हैं। सभी छात्र ऐसे देखें रिजल्ट, डायरेक्ट लिंक आपको दूंगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। B A, B S C, B com regular और प्राइवेट दोनों छात्र इस वीडियो को कंप्लीट देखना। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और हमारे जो टेलीग्राम आईडी है, टेलीग्राम से आप सभी को ज्वाइन होना मत भूलना। वहाँ पर जो भी अपडेट आती है, मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ तो वहाँ पर अपडेट आपको मिल जाती है, तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलेगा। और साथ ही मुझे पर्सनली मैसेज करने के लिए Instagram पे आ सकते हैं, वहाँ पर फॉलो करके आप मैसेज करेंगे तो आपको 100% रिप्लाई मिल ही जाएगा। तो अब बात करते हैं यहाँ पर क्या रिजल्ट को कैसे देखना है। आपको कुछ नहीं करना, आप जो वीडियो देख रहे हैं डिस्क्रिप्शन में टाइटल पे Click करेंगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, तो वहाँ पर Telegram group का लिंक है, तो टेलीग्राम से आप आ जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने टेलीग्राम पे डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है, डायरेक्ट रिजल्ट चेक का, या आप डायरेक्ट सर्च करेंगे myhelpshivam, तो यहाँ पर इस पर Click करेंगे तो आप रिजल्ट वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अच्छे से बताऊंगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि 2022-23 सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद से यहाँ पर यूजी में जाएंगे, यूजी में जाने के बाद रेगुलर सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद से कोर्स में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले बीए का आपको दिखाता हूँ। बीए का 2nd Year का आ चुका, आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं। 2nd Year का रिजल्ट यहाँ पर जारी कर दिया गया है। अब जो बच्चे इसमें ई एक्स फॉर्म भरे थे उनका ही यहाँ पर 2nd Year उनका भी यहाँ पर आया हुआ है। आप जो ई एक्स फॉर्म भरे थे उनको फेल हो गए थे तो वो छात्र ई एक्स फॉर्म भरे थे तो वो यहाँ पर 2nd Year यहाँ पर सेलेक्ट करके ई एक्स वाले छात्र वो यहाँ पर देखेंगे तो उनका ई एक्स वाला दिखा जाएगा, जो ऐसे छात्र थे उनको वो वाला दिखा जाएगा। तो यहाँ पर आपको ई एक्स देखने का मतलब यही है कि आपको यहाँ पर अगर आप ई एक्स के छात्र हैं तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करके देखना है। उसके बाद से यहाँ पर हम आएंगे और यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं बी कॉम का। बी कॉम का सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर भी देख सकते हैं 2nd Year का रिजल्ट आ गया। रोल नंबर डाल के सर्च के ऑप्शन पर Click करेंगे, रिजल्ट आपके सामने खुलकर आ जाएगा। उसके बाद से बी एस सी का हो गया, बी एस सी के ऑप्शन पर नीचे जाएंगे, 2nd Year का आ गया है। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं। अब आपको मैं प्राइवेट चल के दिखा देता हूँ। प्राइवेट के लिए यहाँ पर देख सकते हैं प्राइवेट का आएंगे, उसके बाद बीए सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद से 2nd Year देख सकते हैं आ चुका है। तो आप बीकॉम में जाएंगे, बीकॉम में जाने के बाद यहाँ पर 2nd Year सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है। सर्च रोल नंबर डाल के आप अपना रिजल्ट को देख सकते हैं। तो ये मैंने आपको बता दिया है कि जो भी 2nd Year के स्टूडेंट हैं काफ़ी लंबे टाइम से इंतजार कर रहे थे, उन सभी का जो रिजल्ट है कानपुर यूनिवर्सिटी ने जारी कर दिया है। बाकी मैंने आपको बता दिया है कि ई एक्स वाले स्टूडेंटों को कैसे समझना है, अगर वो डाले थे तो 2nd Year वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके आप रिजल्ट को देखना, आपका ई एक्स होगा तो आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा वहाँ पर। तो आज के इस वीडियो में मैंने सारी जानकारी बता दिया है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो मुझे टेलीग्राम या Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो ज़्यादा रिप्लाई हो जाते हैं इसलिए आप सभी के मैं रिप्लाई दे नहीं पाता हूँ। वैसे मैं सभी के comment को पढ़ता रहता हूँ, उन पर मैं कंप्लीट वीडियो बना देता हूँ अगर कोई इंपॉर्टेंट होता है। बाकी बहुत सारे comment आते हैं जो आप सभी लोग कहते हैं कि रिप्लाई नहीं मिलता है, तो बहुत सारे comment आते हैं, एक एक का रिप्लाई दूंगा तो मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा, केवल रिप्लाई ही देता रहूंगा क्योंकि डेली comment आते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।